हेलो गाईस, वेलकम बैक टू माई चानल, आज मैं आपके लिए ब्रेड मलाई डॉल का रेसिपी लेकर आया हूँ, इसका टेस्ट बिल्कुल सेम रस मलाई जैसा होता है, आप जब इसे खाएंगे तो आपको ऐसा लगए है कि मैं रस मलाई खा रहा हूँ, ये बनाने में प्रेड आपको इसलि आपके पास ओले शॉप पह मिल जाएगा, मैं जो घृड लिया हूँ, वो सीक्स पीसे बैड का यूज कर रहा हूँ, मैं इसके साइट वाले पार्ट को काट के हटा दूँगा, आप देख सकते हैं जो ये साइट वाला पार्ट है, उसे मैं काट के हट हो इससे हैया बार बने चाहिए को आप जो रॉल करेंगे तभी हाथा और अगर आप चाहेंगे कि इसको काट के नहीं हटा आज तभी बन जाएगा लेकिन थोड़ा डिफीकल्ट होगा फिर भी उसके बाद बन जाएगा इसी तरह सभी मैं सारे बाले पार्ट को मैं काटकर अठा दूँगा इसके बाद मैं बैलंस से बैलूंगा जैसे रोटी बैलते आपको सेम उसी तरह बें और यानि ब्रेट को आपको पतला कर देने तभी आपका जो रॉल जो आप फोल्डिंग करेंगे तभी आपका फोल्डिंग होगा वो रॉल बनेगा अगर आप बेलंसे से नहीं करेंगे अगर रॉल को आप फोल्डिंग करेंगे उस टाइम जो रॉल होगा वो आपका फटने लगया सही से फोल्डिंग नहीं होगा इसल आपको भी फूल क्रीम मेल्क का यूज करना है कि मुझे मिल्क को डिडियूस करके हाफ कर देना यानि 250 करना है अगर आप टॉन मिल्क लेते तो उसमें आपका टाइम भी जादा लग जाएगा रिडियूस होने में बहुत जाधा टाइम लगेगा और गैस का भी वेश्टेज ह अज़ते हैं, अजह पिर 16-20此 कि अधिन mis को भाइन ही चुछ टाला, link के मैं शूकरम से 150К 이용 मैं हो आपको मिलका को लेका उसे बहुत तग आपको पता है है को फोट वेकर हो एक गृत तयम में डाल दिया हूं आप अपने हैसाब से कम जादा डाल सकते सफिर ऊत्सके है देखिए हमारा मिल्क यहां पर रेडी है 250 ग्राम हमारा मिल्क हो गया हाफ रिड्यूस हो गया है इसी तरह आपको सारे मिल्क को लेकर उसे पका कर अच्छे से हाफ रिड्यूस कर देना अब मैं रॉल के लिए उसका फिलिंग बनाऊंगा फिलिंग के लिए मैं यहां पर मिल पैने में तक यह तक बनाए है तो में डाल दिया इसको मैं अच्छे से मिक्स करके इसको मैं दो से इन मिनट के लिए गैस पर पकाऊंगा उसके बाद जो हमारा जो फिलिंग है वह बंकर रेडि़ी हो जाएगा आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे milk powder लिया हूँ फिर इसमें जो milk मैं जो add किया हूँ जो मैं milk जो बनाया था मलाई वाला वो मैं इसमें डाल दिया हूँ यह देखिए अच्छा सा थीक हो रहा है इसको अच्छा सा थीक करना है थोड़ी दिर में ही हो जाता है milk powder है तो थोड़ी दिर में ही हो जाता है दो से तीन मिनिट लगेगा आपका यह ready हो जाएगा अब मैं इसमें कुछ dry fruit एड़ करूँगा यह optional है आपके पास जो भी dry fruit है आप इसमें डाल सकते हैं जबरी नहीं कि आपको आलमंड और पिस्ताही डानना है आपके पास जो भी dry fruit है आप डाल सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो आप इससे इसकीप भी कर सकते हैं अब देख सकते हमारा फिलिंग बहुत ही अच्छा बन रहा है बहुत ही जादा टेस्टी है क्योंकि मैं इसमें कोई इस्टरा कुछ एड नहीं किया हूँ इसमें milk powder है, milk है और dry fruit है हमारा फिलिंग जो बनकर ready है अब मैं bread के अंदर फिलिंग करूँगा उसके बाद जो हमारा roll है वो बनकर ready हो जाएगा देखे मैं यहाँपे टूइस्पून एक bread में टूइस्पून में इसमें फिलिंग डाल ला हूँ इसी तरह आप कम ज़यादा इसमें डाल सकते हैं फिलिंग आपके उपर डिपेंड करता है आप जितना इसमें फिलिंग डाले या आप जितना क्वांटिटी में बना रहे हैं उस इसमें फिलिंग डाल सकते हैं फिलिंग डानने के बाद इससे फोल्डिंग करना है रोल के जैसा आप देख सकते हैं कैसे फोल्डिंग कर रहा हूँ आपको सेम इसी तरह आपको फोल्डिंग करना है सारे ब्रेट को जितना भी आप बना रहें जितना भी क्वांटिटी में ब्रेट के उपर वन टी स्पून आप डाल सकते है, टू स्पून डाल सकते है, फिलिंग कुछ भी डाल सकते है, डानने के बाद आपको इस तरीके से फोल्डिंग करना है, फोल्डिंग करने के बाद एक जगे से आपको रख देना है, एक साइट से, देखिए मैं यहाँ पर इसी तरह मैं सारे मैं जितना भी ब रस्मलाई जैसा है आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा बनने वाली ए रेसिपी है यह बहुत ही टेस्टी बन जाती है रेसिपी बहुत ही कम टाइम में बहुत ही कम सामान में मैं यह पे Only Milk का यूज किया हूँ milk powder और milk का यूज़ किया हूँ और कुछ dry fruit और bread और बाकी मैं इसमें कुछ भी नहीं डाला हूँ यह बहुत ही आसानी से आप अपने घर पर बना सकते हैं बहुत ही tasty यह recipe बनता है बिल्कुल same आपका रस मलाई जैसा बनेगा अब हमारा bread ब्रेड मलाई रॉल बनकर रेड़ी है इसके उपर मैं गानिसिंग करूँगा कुछ dry fruit डालूँगा यह optional है अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हैं नहीं है तो आप इसे skip भी कर सकते हैं अब हमारा जो bread मलाई रॉल है वो बिल्कुल रेड़ी है इसे आप खा सकते हैं आप इसे दो से तीन दिन चाख दिन आप इसे श्टोर भी कर सकते हैं बनाके रखली जए आपको breakfast में या snakes में या dinner में आपको खाना है तो आप freeze में रख सकते हैं आप इसे निकाल के कभी भी यूज़ कर सकते हैं चैश्टी तैम कुछ सामान लाइ करता है दो देख सकते हैं जब श now एक बाद सर्क्राइब करें झाल